कलेक्टर से फरियाद करने के लिए एक परिवार के साथ लड्डू गोपाल भी पहुँच गए। लड्डू गोपाल लोगों के बीच आकर्षण का केंद्र बन गए। दरअसल ये फरियादी परिवार दादूराम सोनी का परिवार है। दादूराम की बेटियों ने कहा कि हम 12 साल से जिस घर में रह रहे हैं, उसे कलेक्टर ने अवैध मानकर कब्जा हटाने का आदेश दिया है। इसी आदेश को खारिज करने के लिए फरियाद लेकर हम लड्डू के साथ आए हैं। ये मामला कटनी का है। फरियादी दादूराम सोनी ने कहा कि 2011 में हमें पंचायत की तरफ से रहने के लिए एक पट्टा दिया गया था। पट्टे के अनुसार हम मकान बनाकर रह रहे हैं, लेकिन किसी व्यक्ति ने हमारी शिकायत कलेक्टर से कर दी और कलेक्टर ने हमारे मकान को अवैध घोषित कर कब्जे हटाने के निर्देश दिए हैं। इस नोटिस को खारिज करने को लेकर हम यहाँ आए हैं। वहीं दादूराम की बेटियों ने कहा कि हम लड्डू गोपाल को भाई मानते हैं और बचपन से ही हमारे साथ रहे हैं, आगे भी साथ रहेंगे।
सर, हम इसलिए आए हैं कि 2011 में ग्राम पंचायत ने हमको पट्टा दिया था। पट्टा के अनुसार हमने मकान बना के रह रहे हैं। आज 12 साल हो गए। तो उसको किसी व्यक्तिगत ने शिकायत कर दिया देवानंद सिंह। तो तहसीलदार ने वैध माना, एसडीएम ने वैध माना और कलेक्टर महोदय ने उस पट्टे को निरस्त कर दिया। तो हमारे लड्डू गोपाल जो हैं तो हमारे परिवार के सदस्य हैं, क्योंकि हमारे पुत्र नहीं है तो उसको बहन जो है हमारी बिटिया उसको भाई मानती है। और यही मान के जो है तब वो आए हैं कलेक्टर महोदय से निवेदन करने कि भाई हमारी समस्या, हम जाएँगे कहाँ, हमारे पास कोई घर नहीं है।
क्योंकि हमारे हमारे घर का जो पट्टा है वो कलेक्टर सर ने निरस्त कर दिया गया है। जिस घर में हम बारह साल से रह रहे हैं, लेकिन वहाँ पास कई घर बने हैं जिनके पास पट्टा नहीं है, लेकिन हमारे पास पट्टा है, लेकिन फिर भी निरस्त कर दिया गया है हमारा। ये हमारे भैया है, ये हमारे साथ हमेशा ही रहते आए हैं, सब हम इन्हीं पे निर्भर छोड़ते हैं। हम लोग बस न्याय चाहते हैं कि हम लोगों को न्याय मिले।
आप देख रहे हैं dakhal news.